Best music.
Okay दोस्तों, क्या आप भी चाहते हो कुछ इस तरह का हैप्पी एनिवर्सरी वाला वीडियो एडिटिंग करना खुद से? तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कुछ इस प्रकार का आपको एनिवर्सरी वाला स्टेटस वीडियो कैसे क्रिएट करना है। तो दोस्तों इस तरह का स्टेटस वीडियो क्रिएट करने के लिए आपको सिर्फ काइनमास्टर ऐप का ज़रूरत पड़ेगा और काइनमास्टर ऐप का लिंक मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। अगर दोस्तों आप लोग मेरे से कोई भी वीडियो एडिटिंग करवाना चाहते हो तो दोस्तों मुझे कमेंट या इंस्टाग्राम पर मैसेज जरूर करना। सिंपली से आपको क्या करना है, काइनमास्टर ऐप डाउनलोड करके ओपन करना है। ओपन करने के बाद इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। सिंपली से न्यू प्रोजेक्ट में क्लिक करना है, आपको मिलेगा नाइन इस टू सिक्सटीन रेशियो। इसको सिलेक्ट करने के बाद थोड़ा नीचे मिलेगा एडवांस, इसमें क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, फिल स्क्रीन करना है और यहाँ पर आपको मिलेगा डिफ़ॉल्ट फोटो ड्यूरेशन, इसको फोर सेकंड रखना है। और ट्रांजैक्शन इफेक्ट का आपको लेंथ वन पॉइंट फाइव सेकंड रख के यहाँ पर आपको क्रिएट में क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको काइनमास्टर का इंटरफेस इस तरह से दिखने को मिलेगा। सिंपली से इस मीडिया ऑप्शन में आपको जाके कम से कम दोस्तों आपको बारह फोटो ऐड करना है थर्टी सेकंड वीडियो के लिए। फ़ोटो ऐड करने के बाद दोस्तों आपका वीडियो का इंटरफेस कुछ इस प्रकार से आपको दिखने को मिलेगा। अगर दोस्तों फ़ोटो ऐड करने से पहले दोस्तों आपका फ़ोटो का साइज़ इस तरह से अगर आ रहा है तो आपको दो उंगली से आपको कुछ इस तरह से फ़ोटो को जूम करना है और फ्रेम में इस तरह से आपको ठीक से एडजस्ट करके सजा लेना है और डबल लाइन में क्लिक कर लेना है, जो कि मैं पहले से ही कर चुका हूँ। ठीक है, तो इतना दूर करने के बाद आपको क्या करना है, प्लस वाला आइकन में क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ये ट्रांजैक्शन इफेक्ट डाउनलोड करना पड़ेगा। दोस्तों ये ट्रांजैक्शन इफेक्ट आपको क्या करना है, ये आपको छः ट्रांजैक्शन इफेक्ट मिलेगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है, एक एक करके आपको दोस्तों प्लस वाला आइकन में आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों ट्रांजैक्शन इफेक्ट आपको सभी प्लस वाला आइकन में इस तरह से आपको ऐड कर लेना है, जो कि दोस्तों मैं फटाफट से ऐड कर लेता हूँ। उसके बाद मैं आप सभी को दिखाता हूँ। दोस्तों ये वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट यहाँ पर मैं एंड तक ऐड कर लिया हूँ। और डाउनलोड कैसे करना है, सिंपली से प्लस वाला आइकन में क्लिक करके आपको दोस्तों यहाँ पर होम वाला आइकन मिलेगा, इसमें आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों नेट ऑन करना है और ट्रांजैक्शन इफेक्ट का जो नाम है यहाँ पर आपको सर्च करके डाउनलोड कर लेना है। तो डाउनलोड करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ऐड करने के बाद सभी फोटो में आपका भी वीडियो का इंटरफेस इस तरह से देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों आपको फर्स्ट फोटो का लेंथ यहाँ पर आपको थोड़ा कमा लेना है। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर फर्स्ट फोटो का लेंथ इतना दूर कमाने के बाद आपको जो एंड पोजीशन का फोटो है इसका लेंथ करीब थर्टी सेकेंड के आसपास रख लेने के बाद राइट साइड ट्रिम करना है। और आपको दोस्तों राइट साइड की कॉर्नर में इस एरो में आपको जाना है। जाने के बाद इस वीडियो को आपको सेव कर लेना है, जो कि मैं पहले से ही एक वीडियो को सेव करके रख लिया हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, फिर से न्यू प्रोजेक्ट में जाके इस बार आपको sixteen is to nine ratio select करके आपको यहाँ कर आपको प्रोसेस वही रखना है, ठीक है। क्रिएट में आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों सेम आपको मीडिया ऑप्शन में जाके वही आपको बारह फोटो आपको ऐड करना है। फोटो ऐड करने के बाद दोस्तों आपका वीडियो का इंटरफेस इस तरह से आपको दिखने को मिलेगा। अगर फोटो का लेंथ आपको दोस्तों पहले इस तरह से अगर आ रहा है तो दोस्तों मैं पहले ही आपको बता दिया हूँ आपको क्या करना है, पेन एंड जूम के ऑप्शन में जाना है और डबल लाइन में आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको इस तरह से फ़ोटो को जूम करना है, जो कि दोस्तों आगे पीछे सही से एडजस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इतना दूर आपको एंड तक कर लेना है, ठीक है। और उसके बाद प्लस वाला आइकन में क्लिक करके इस बार आपको अलग ट्रांजैक्शन इफेक्ट ऐड करना पड़ेगा, जो कि नीचे आपको फन ट्रांजैक्शन मिलेगा, आपको तीन नंबर और चार नंबर ऐड करना है। और सबसे नीचे आपको एक ट्रांजैक्शन इफेक्ट मिलेगा क्लासिक ट्रांजैक्शन, इसको आपको क्रॉस फिट करना है। ये तीनों ट्रांजैक्शन इफेक्ट आपको वीडियो के एंड तक आपको एक एक करके ऐड करते जाना है। ऐड करने के बाद दोस्तों आपका भी वीडियो का इंटरफेस इस तरह से दिखने को मिलेगा। आपको क्या करना है, आपको दोस्तों उस वीडियो की तरह फर्स्ट फोटो का लेंथ इसका भी थोड़ा कमा लेना है और एंड पोजीशन का जो फोटो है इसका भी लेंथ आपको थर्टी सेकेंड के आसपास रखने के बाद इसको राइट साइड ट्रिम करना है। आप चाहो तो दोस्तों फोटो का विग्नेट इस तरह से ऑन कर सकते हो सभी फोटो में। इतना दूर करने के बाद आपको लेयर ऑप्शन में जाके इफेक्ट ऑप्शन में आना है, बेसिक इफेक्ट में आके ब्लर वाला इफेक्ट ऐड करना है और ब्लर को आपको वीडियो के चार और इस तरह से कर लेना है। सेटिंग ऑप्शन में जाके लेंथ थ्री रखना है। उसके बाद आपको वीडियो के एंड पोजीशन में ब्लर को आपको ले चले जाना है। फिर से स्टार्टिंग पोजीशन में आके लेयर ऑप्शन में जाके मीडिया ऑप्शन में आना है। इस बार आपको एनिवर्सरी वाला Template Video को आपको ऐड करना है। दोस्तों Template Video आपको डाउनलोड कैसे करना है, आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा। सिंपली से स्प्लिट स्क्रीन में जाके इसको फिल स्क्रीन करना है। नीचे मिलेगा आपको ब्लेंडिंग ऑप्शन, आपको करना है स्क्रीन। उसके बाद लेयर ऑप्शन में जाके मीडिया ऑप्शन में आना है। जो वीडियो आपने काइनमास्टर से एक्सपोर्ट किया था उस वीडियो को आपको यहाँ पर इस फ्रेम के ऊपर आपको दोस्तों सही से एडजस्टमेंट करके आपको बैठाना है कुछ इस तरह से, और आपको लाइन बाय लाइन आपको जूम करना है, ठीक है। इतना दूर करने के बाद आपको थ्री डॉट में जाके सेंड टू बैकवर्ड कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दो फोटो आपको ऐड करना है, जो कि मैं एक फ़ोटो आपको ऐड करके दिखा देता हूँ। लेयर ऑप्शन में जाके मीडिया ऑप्शन में आना है और कोई भी एक अच्छा सा एक फ़ोटो आपको ऐड करना है जो आपने फ्रेम में बैठाना है। तो दोस्तों फोटो ऐड करने के बाद आपको क्रॉपिंग ऑप्शन में जाके मार्क्स ऑन करना है, शेप्स में जाके हार्ड वाला शेप्स ऐड करना है और शेप्स को आप चाहो तो थोड़ा इस तरह से एडिट कर सकते हो दोस्तों हार्ट के मुताबिक। दोस्तों यहाँ पर फोटो का लेंथ थोड़ा छोटा करना है और इस हार्ट के ऊपर आपको बहुत ही अच्छे से एडजस्टमेंट करके आपको इस फोटो को आपको बैठाना है और थ्री डॉट में जाके इसको सेंड टू बैकवर्ड कर लेना है। अगर बाहर हो रहा है तो आपको क्रॉपिंग ऑप्शन में जाके इस तरह से क्रॉप करना है। क्रॉप करने के बाद दोस्तों आपका वीडियो इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इसका लेंथ आपको कर लेना है वीडियो के एंड तक, ठीक है। वीडियो के एंड तक करने के बाद दोस्तों आपको इस पोजीशन में भी एक फ़ोटो आपको ऐड कर लेना है। फ़ोटो ऐड करने के लिए आप सभी तो जानते हो लेयर ऑप्शन में जाके मीडिया ऑप्शन में आना है। जो फोटो आपको पसंद है दोस्तों आपको गैलरी से फ़ोटो ले लेना है, ठीक है। तो दोस्तों मैं कोई भी एक अच्छा सा मैं एक फ़ोटो ऐड कर लेता हूँ पहले। तो दोस्तों यहाँ पर ये वाला फ़ोटो मैं ले लेता हूँ। फ़ोटो लेने के बाद यहाँ पर थोड़ा क्रॉप कर लेता हूँ इस तरह से। और शेप्स में जाके आपको दोस्तों हार्ट वाला शेप्स ऐड करना है, जो कि दोस्तों इस तरह से हार्ट को एडिट करना है, ठीक है। एडिट करने के बाद दोस्तों आपको हार्ट के साइज मुताबिक फ़ोटो को आपको जूम करके आपको इस तरह से एडजस्ट करना है और यहाँ पर आपको <clears throat> थ्री डॉट में जाके सेंड टू बैकवर्ड कर लेना है। अगर बाहर हो रहा है तो आपको <clears throat> पहले ही बता दिया हूँ, क्रॉपिंग ऑप्शन में जाके इस तरह से आपको थोड़ा एडिट करना है, ठीक है। एडिट करने के बाद दोस्तों देख रहे हो बहुत ही अच्छा ओपी तरह से जो फोटो फ्रेम में अच्छे से बैठ गया है। और बैठने के बाद आपको वीडियो के एंड पोजीशन में फ़ोटो को ले आना है और लेयर ऑप्शन में जाकर टेक्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है और जिसके नाम से वाला वीडियो एडिट कर रहे हो दोस्तों उसका एक छोटा सा कोई भी एक नाम आपको लिख लेना है। नाम लिखने के बाद दोस्तों कोई भी एक स्टाइलिश फ्रंट आपको सिलेक्ट कर लेना है और आप चाहो तो दोस्तों आउटलाइन भी दे सकते हो या जो आपको पसंद है तो आप दोस्तों उस कलर भी आप दे सकते हो, ठीक है। आउटलाइन देने के बाद दोस्तों आपको आपका टेक्स्ट का कलर इस तरह से आपको दिखने को मिलेगा और इसका साइज़ मैं थोड़ा छोटा कर लेता हूँ और इस पोजीशन में बैठा लेता हूँ। आप जो कलर देना चाहते हो येलो, रेड, जो आपको पसंद है, ठीक है, इस तरह से कर लेना है और आपको वीडियो के एंड तक आपको कर लेना है इसको, ठीक है। मैं आप लोगों को दिखाने के लिए एक कोई भी अच्छा सा कलर नहीं लिया हूँ। और आपको क्या करना है, ऑडियो ऑप्शन में जाके कोई भी एक अच्छा आपको ऑडियो ऐड करना है, ठीक है, एनिवर्सरी वीडियो के लिए। तो मैं एक अच्छा सा ऑडियो ऐड कर लेता हूँ। तो चलो एक मैं म्यूजिक ऐड कर लिया हूँ और म्यूजिक के साथ आपको ये वाला वीडियो प्ले करके दिखाता हूँ।
Music.